नमस्कार, kitchen chef master में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बनाएंगे हरी मिर्च का बहुत ही तीखा चटपटा अचार। ये बहुत ही टेस्टी होता है, आप बिना भूख के भी चार रोटी खा जाएंगे। तो चलिए इस अचार को बनाना शुरू करते हैं। तो इसके लिए हमने 100 ग्राम हरी मिर्च ली है, जिसको हमने धोकर कपड़े से पोंछकर सुखा लिया है। अब हम इसके डंठल को पहले तोड़ देंगे। मिर्ची के सारे डंठल को तोड़कर हम मिर्ची को तैयार कर लेंगे। अब हम मिर्ची में बीच से चीरा लगा देंगे। तो इस तरह से फ्रेंड्स आपको पूरी मिर्ची को चीर कर अलग-अलग कर देना है। तो इसी तरह से हम सारे मिर्ची को चीर कर तैयार कर लेंगे। तो यहाँ देखिए हमने सारे मिर्च को चीर कर तैयार कर लिया है। तो अब हम इसमें नमक मसाले मिलाएंगे। तो पहले हम इसमें एक चम्मच नमक डालेंगे, एक चौथाई चम्मच हल्दी डालेंगे। ये दो चम्मच काली सरसों है फ्रेंड्स, काली सरसों से अचार बहुत टेस्टी बनता है, तो उसको दरदरा पीसकर हम डाल रहे हैं। दो चम्मच सरसों का पाउडर है, इसको हम डाल दिए हैं। एक चम्मच सौंफ का पाउडर है, इसको भी हम दरदरा पीस कर डाल रहे हैं। इसमें ज़्यादा मसाला नहीं जाता है। एक चम्मच काश्मीरी लाल मिर्च है, ये बिल्कुल भी तीखी नहीं होती है, ये हम कलर के लिए डालते हैं। एक पिंच हींग डालेंगे। अब ये सफ़ेद सिरका है, ये ज़रूर डालिएगा, इससे अचार बहुत ही टेस्टी बनता है। अब इसमें हम सरसों का तेल डालेंगे। तो तीन चार चम्मच हम तेल डाल देंगे। सरसों के तेल से ही अचार ज़्यादा टेस्टी होता है। ऐसे ही कच्चा तेल डाल देना है इसमें। इस अचार को बनाने में गैस जलाने की ज़रूरत नहीं है, बहुत से झटपट से बनकर तैयार हो जाता है। अक्सर घर में सरसों का पाउडर और सौंफ का पाउडर ये सब हम रखते ही हैं, तो तुरंत अचार झटपट से बनकर हम कभी भी तैयार कर सकते हैं अचार को। तो देखिए अचार बनकर रेडी हो गया है। इसको आप इसी वक्त खा सकते हैं। अगर आपके पॉट में रोटी पराठे हैं तो तुरंत इसे आप खा सकते हैं, बहुत टेस्टी है। तो अचार को हम दूसरे प्लेट में सर्व कर देते हैं। दस से पंद्रह दिन तक यह अचार आसानी से चलता है, ये ख़राब नहीं होगा। तो एक बार इस अचार को ज़रूर ट्राई कीजिए। फ्रेंड्स, वीडियो अच्छी लगेगी तो लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा और मेरी वीडियो आप कहाँ से देख रहे हैं ये हमें कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताइएगा और एक छोटा सा कमेंट ज़रूर कीजिएगा, इससे हमें सपोर्ट मिलता है। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you.